चिली पनीर तो हर रेस्टोरेंट में मिलता है और आप सभी ने खाए भी होंगे, लेकिन आज मैं बगैर पनीर का इस्तेमाल किए हुए बनाने जा रही हूँ chilli sooji potato. सिर्फ आलू और सूजी से हम इस नाश्ते को बनाएंगे जो कि काफ़ी टेस्टी लगता है और कोई भी नहीं जान पाएगा कि ये नाश्ता बगैर पनीर के बना है। तो चलिए इसकी रेसिपी को चुटकी में बनाते हैं।
तो चलिए इसे बनाने के लिए सबसे पहले सूजी का मिक्सचर बना लेते हैं। तो इसके लिए पैन में डालते हैं दो से तीन चम्मच तेल और तेल जैसे ही गर्म हो जाएगा फिर इसमें हम डालेंगे जीरा और थोड़ा सा राई भी डाल देते हैं और हम तब तक वेट करेंगे जब तक ये राई पूरी तरीके से फूट ना जाए और जीरा हल्का ब्राउन ना हो जाए। तो जैसे यहाँ पे राई फूटने लगेगी वैसे ही इसमें हम डालते हैं थोड़ा सा करी पत्ता जिसे मैंने फाइनली चॉप कर लिया है और साथ में इसमें हम हरी मिर्च भी डाल देते हैं और दोनों को तेल के साथ कुछ सेकंड के लिए सौटे कर लेते हैं। अब थोड़ा सा सौटे करने के बाद इसमें हम डालते हैं लगभग 500 सौ एम एल पानी और इसे बिल्कुल अच्छे से मिक्स करेंगे। तो यहाँ पे पानी को बहुत ज़्यादा कुक नहीं करना है, ये हल्का गर्म हो गया है। तो इसी समय इसमें हम डालते हैं थोड़ी सी धनिया पत्ती और फिर इसमें हम थोड़ा सा चिली फ्लेक्स भी डाल देते हैं। तो धनिया पत्ती चिली फ्लेक्स आप जितना खाना पसंद करते हैं उस हिसाब से ऐड कर सकते हैं और इसे हम पानी के साथ बिल्कुल अच्छे से एक बार मिक्स कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं पानी में अच्छे से बॉयल आ गया है। तो इसी समय इसमें हम डालते हैं सूजी। तो सूजी डालने का जो तरीका है वो इस तरीके से आपको डालना है कि एक हाथ से आप सूजी डालते जाइए और दूसरे हाथ से चलाते जाइए, तो इससे गुठलियाँ नहीं पड़ती हैं और सूजी बहुत ही अच्छे से मिक्स हो जाता है। तो इस तरीके से देखिए मैंने सूजी का बहुत ही अच्छा सा मिक्सचर बना लिया है, काफ़ी अच्छे से मिक्स हो गया। आप देख रहे हैं बिल्कुल भी लम्स नहीं है और ये काफ़ी थिक भी हो गया है क्योंकि जैसे ही कुक करते हैं वैसे ही सूजी जो है काफ़ी पानी अब्जॉर्व कर लेती है और थिक हो जाती है। तो आप देख रहे हैं सारा पानी अब्जॉर्व कर लिया है, ये मिक्सचर थिक हो गया है। तो इसी समय हम डालते हैं उबले और मैश किए हुए आलू। तो यहाँ पर आलू को ग्रेट करने की ज़रूरत नहीं है, सिंपली मैश कर लिया है और इसे हम सूजी के साथ बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। थोड़ा सा मिक्स करने के बाद अब इसमें हम टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालते हैं और इसे बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो नमक हमेशा लास्ट में ही डालते हैं, जितना सूजी और आलू होता है उस हिसाब से हम नमक ऐड करते हैं। और इसे ये देखिए मैंने बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर लिया है, ये बहुत ही परफेक्ट सा मिक्सचर बन के रेडी हो गया है। तो फ्लेम को बंद करते हैं और इस मिक्सचर को अब हमें और कुक नहीं करना है, इसे हम काउंटर टॉप पे रखते हैं और थोड़ा सा ठंडा होने के लिए रख देते हैं। तो हल्का फुल्का चलाते हुए आप इसे ठंडा कर सकते हैं अगर जल्दबाजी है तो, नहीं तो आप इसे ऐसे भी छोड़ सकते हैं। जब ये ठंडा हो जाएगा उसके बाद इसे हम रोल करेंगे। तो यहाँ पे दस से पंद्रह मिनट हुआ है और ये हमारा सूजी आलू का मिक्सचर जो है बहुत अच्छे से ठंडा हो गया। ये देख रहे हैं आप, हाथ से मैं इजीली टच कर पा रही हूँ। इसे हल्का सा नीट कर लेते हैं, जैसे हम बिल्कुल आटा नीट करते हैं, बहुत ज़्यादा नीडिंग नहीं करना है। बिल्कुल हल्का सा नीट करने के बाद अब हम इसे रोल करते हैं। तो यहाँ पे मैंने पूरा सूजी का मिक्सचर नहीं लिया है, थोड़ा सा ही पोर्शन लिया है, एक बड़ा पोर्शन लिया है जिसे हम इस तरीके से रोल करेंगे। तो यहाँ पे मैं प्लास्टिक के रोलर का इस्तेमाल कर रही हूँ, वैसे आप घर का जो बेलन होता है ना उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और बस इस तरीके से रोल करने के बाद अब हम साइड्स को कट कर लेते हैं क्योंकि हमें एक इवन स्क्वायर चाहिए। तो साइड्स को कट करके निकाल लिया जिसका यूज़ हम फिर से बाद में कर सकते हैं। और नाइफ से इस तरीके से हम इसे इक्वल स्क्वायर्स में कट कर लेते हैं।
अगर कट करते समय नाइफ़ में स्टिक हो रहा है सूजी का मिक्सचर तो आप हल्का सा ऑयल लगा सकते हैं नाइफ़ में, जिससे कि ये बहुत ज़्यादा स्टिक नहीं होगा और आसानी से बाहर आ जाएगा। तो इस तरीके से देखिए मैंने सभी सूजी स्क्वायर्स बना के रेडी कर लिए हैं, जिससे कि देखने में बिल्कुल पनीर की तरह दिखेगा और खाने में बहुत ही अमेजिंग लगता है। तो चलिए इसी तरीके से बाकी बचा हुआ मिक्सचर को भी हम रोल कर लेते हैं। तो यहाँ पर फिर से मैंने थोड़ा सा मिक्सचर लिया है और इस तरीके से हम इसे रोल कर लेंगे और रोल करने के बाद फिर से हम इसे इस तरीके से स्क्वायर्स में कट कर लेंगे। और यहाँ पे रोल करते समय ये ध्यान रखना है कि बहुत ज़्यादा पतला हमें रोल नहीं करना है, लगभग हाफ इंच थिकनेस होनी चाहिए तो ये खाने में बहुत अच्छा लगेगा। तो इस तरीके से देखिए मैंने दूसरा बैच भी कट करके रेडी कर लिया है और ये थोड़ा सा स्टिक हो गया है प्लेटफॉर्म पे, तो मैं यहाँ पे स्क्रैपर की हेल्प से इसे निकाल लेती हूँ। और यहाँ पे ये देखिए सभी सूजी स्क्वायर्स बन के रेडी हो गए हैं और चलिए अब इसे हम गर्म तेल में डालकर फ्राई करते हैं। तो फ्राई करने के लिए मैंने यहाँ पे तेल को अच्छे से गर्म कर लिया है और गर्म तेल में उलट पलट कर इसे हम फ्राई करेंगे जब तक कि हल्के से क्रिस्पी ना हो जाए। आप चाहें तो इन सूजी स्क्वायर्स को हल्का सा तेल में सेक भी सकते हैं अगर आप बहुत ज़्यादा हेल्थ कॉन्शियस हैं, तेल अवॉइड करना चाहते हैं तो। और अगर आप इसे फ्राई करेंगे तो ये बहुत ही क्रिस्पी बनेंगे, खाने में भी बहुत टेस्टी लगते हैं। तो अगर घर में पनीर नहीं है और चिली पनीर खाने का मन हो रहा है तो ये वाली रेसिपी आप ज़रूर ट्राई कीजिए, जो कि खाने में बिल्कुल वैसी ही है, देखने में भी बिल्कुल वैसी ही लगती है, लेकिन ये बनती है सूजी और आलू से, क्योंकि सूजी और आलू ऐसी दो चीज़ें हैं जो सभी के घर में ईजिली मिल जाती है और पनीर थोड़ा एक्सपेंसिव भी होता है, लेकिन आप इसे सस्ते में बनाकर गेस्ट को इम्प्रेस कर सकते हैं। तो इस तरीके से देखिए मैंने फर्स्ट बैच फ्राई कर लिया है, बहुत ही टेस्टी लग रहा है। अगर आप इसे ऐसे भी खाएंगे ना तो भी ये बहुत टेस्टी लगता है, क्रिस्पी बनता है। लेकिन आज हम इसे कुछ डिफरेंट तरीके से बना रहे हैं। तो चलिए दूसरा पैन लेते हैं और इसमें हम डालते हैं लगभग दो चम्मच तेल। तो हमें यहाँ पे सब्जियों और सॉस को अच्छे से भुनना है, इसलिए हम तेल ऐड कर रहे हैं। और फिर तेल के गर्म होने के बाद इसमें हम डालते हैं ग्रेट किया हुआ अदरक और साथ में लहसुन भी डाल देंगे, जिसे हल्का सा सौटे करते हैं ताकि ये भुन जाए और कच्चापन इसका निकल जाए। हल्का सा भुनने के बाद अब इसमें हम डाल देते हैं लाल पीली शिमला मिर्च, प्याज और हरी शिमला मिर्च भी डाल देते हैं। तो आप देख रहे हैं ना मैंने किस तरीके से सब्जियों को कट किया है, तो इसी तरीके से मोटे-मोटे ही कट कीजिए तो ये खाने में अच्छे लगते हैं, बहुत ज़्यादा पतले हमें नहीं कट करने हैं। और सब्जियों को अब हम मीडियम हाई फ्लेम पर रखकर थोड़ा सा सौटे करेंगे, बहुत ज़्यादा हमें नहीं सौटे करना है। तो जब तक सब्जियाँ भून रही हैं तब तक चलिए हम कॉर्नफ्लावर स्लरी भी बना लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने बोल में लिया है दो से तीन चम्मच कॉर्नफ्लावर और इसमें हम डालते हैं पानी और बिल्कुल अच्छे से इसे मिक्स कर लेते हैं। तो इस तरीके से ये हमारी कॉर्नफ्लावर स्लरी भी बन के रेडी हो गई है, जिससे हमारी ग्रेवी में थिकनेस आएगी, खाने में बहुत टेस्टी लगेगा। और यहाँ पे ये देखिए सब्जियों को मैंने बिल्कुल अच्छे से भून लिया है, लगभग तीन से चार मिनट इसे अच्छे से भुनना है। यहाँ पे सब्जियाँ क्रंची हैं लेकिन थोड़ी सी पक गई है। तो इसी तरीके से सब्जियों को भुनने के बाद अब इसमें हम डालते हैं सभी सॉस। तो यहाँ पे हम डालते हैं सोया सॉस, साथ में रेड चिली सॉस भी डाल देते हैं, थोड़ा सा काली मिर्च पाउडर डालते हैं और सभी को बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो थोड़ा सा मिक्स करने के बाद अब इसमें हम डालते हैं कॉर्नफ्लावर स्लरी और इसे भी अच्छे से मिक्स करेंगे। मीडियम हाई फ्लेम पर रखकर तब तक कुक करेंगे जब तक कि अच्छी सी थिकनेस ना आ जाए। तो यहाँ पे कुक करते हुए आप देख रहे हैं सॉस में शाइनिंग तो आ गई है, लेकिन काफ़ी थिक हो गया है। तो इसी समय इसमें लगभग हम दो से तीन टेबल स्पून पानी डालते हैं और मुझे यहाँ पे सोया सॉस थोड़ा सा कम लग रहा है तो मैं यहाँ पे सोया सॉस थोड़ा सा ऐड कर रही हूँ और थोड़ा सा हम टोमेटो केचप भी डालते हैं और सभी को बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो एक बार यहाँ पे सॉस को अच्छे से टेस्ट कर लीजिए, अगर कुछ कम ज़्यादा हो तो आप यहाँ पे एक्स्ट्रा ऐड कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे ये देखिए हमारे जो सॉस है बिल्कुल परफेक्टली बन के रेडी हो गया है, काफ़ी अच्छा कलर आया है। तो चलिए अब इसमें हम लास्ट में डालते हैं फ्राई किए हुए सूजी स्क्वायर्स। फिर इसमें हम डालते हैं थोड़ा सा धनिया पत्ती और साथ में थोड़ा सा स्प्रिंग ऑनियन डाल देते हैं और मीडियम हाई फ्लेम पर रखकर इसे फटाफट से सौटे करेंगे। बहुत ज़्यादा हमें नहीं सौटे करना है, सिर्फ उतना ही मिक्स करेंगे जब तक कि सॉस बिल्कुल अच्छे से कोट ना हो जाए। अगर आपने यहाँ पे ज़्यादा पानी डाल दिया, ज़्यादा पतला कर दिया तो जो सूजी स्क्वायर्स है ना वो उतने क्रिस्पी नहीं लगेंगे, वो थोड़े से सॉगी हो जाएंगे। तो बिल्कुल फटाफट से मिक्स करने के बाद इसे आप गर्मा गर्म सर्व कर सकते हैं। तो ये देखिए हमारे बहुत ही टेस्टी चिली सूजी स्क्वायर्स बनके रेडी हो गए हैं, जिसे देखने के बाद कोई भी नहीं कहेगा कि ये बगैर पनीर के बने हैं। इतने टेस्टी बनते हैं कि आप एक बार बना लेंगे तो बार-बार इसे बनाएंगे और हर कोई आपकी तारीफ करेगा। मैंने इस रेसिपी का नाम चिली सूजी पोटैटो रखा है, आप इसे क्या नाम देंगे मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए।
और इससे पहले मैंने कोरियन पोटैटो बाइट्स बनाया था जो कि काफ़ी इंटरेस्टिंग और इजी सी रेसिपी है, तो इसे आप यहाँ पे क्लिक करके ज़रूर देखिए।